रोटी, पूरी, पराठे, चावल जिसके साथ आपका मन करे उसके साथ खाएँ, बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। खाने के साथ अगर खाएँगे तो खाना आपका आसानी से पच जाएगा, पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद। अनोखे तरीके से इसमें हम लोग तड़का लगाएँगे जिससे आपके रायते का स्वाद दस गुना बढ़ जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनेगा। तो इसे बनाने के लिए आपको लेनी है लौकी। आप गोल या लंबी वाली कोई भी लौकी ले सकते हैं। इसके आगे पीछे के डंठल को आपको काट देना है, फिर अच्छी तरीके से आपको छील लेना है। मैंने यहाँ पर लंबी वाली लौकी ली है और इसे जो है बीच से कट कर दिया गया है। कट करने के बाद इसे हम लोग पीस पीस में कट करेंगे और कट करने के बाद एक बाउल में इसे इकट्ठा करेंगे। अब इस लौकी को हमें है उबालना, तो आप एक भगोना या कुकर में उबाल सकते हैं। अगर आप भगोने में उबालेंगे थोड़ा सा टाइम लगेगा। कुकर में थोड़ा सा पानी डाल दिया गया, लगभग आधा गिलास, और आधा गिलास पानी डालने के बाद इसे हम लोग लगभग दो सीटी आने तक उबालेंगे। दो सीटी में ये उबल जाएगी। ये देखिए लौकी पूरी अच्छी तरीके से उबल चुकी है। अब इसके पानी को हम लोग अलग कर देंगे और अलग करने के बाद लौकी को एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे हम लोग को बारीक करना है, यानी मैश करना है, तो आप गिलास या मैसर से इसे आप बारीक कर सकते हैं। इससे आपका जो raita होगा बहुत ही टेस्टी बनेगा, साथ ही साथ बहुत ही गाढ़ा बनेगा। ये देखिए इसे मैंने घर पर जमाया था दही को। आप इसे अगर आप कमेंट करेंगे तो इसे कैसे जमाना है मैं बता दूंगा। फटाफट एक दिन में आप दही को जमा सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से फेंटा गया है, बिल्कुल क्रीम जैसा हो गया है। ये देखिए अब इसमें जो है दही को एक बाउल में डालने के बाद जो हम लोगों ने बारीक बारीक किया था लौकी को उबली हुई, इसमें मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद आपको करनी है मेहनत, चलाना है हाथ और इसे करना है मिक्स। ये देखिए अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद गाढ़ा गाढ़ा raita आपका बनने के लिए रेडी हो चुका है। अब इसमें हम लोग डालेंगे भुना हुआ जीरा, जो कि पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब लगभग पाँच छः कुटी हुई इसमें काली मिर्च डाल दी गई है, पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होती है। और स्वादानुसार नमक डाल दिया गया है, काला नमक सादा नमक दोनों डाल दिया गया है। इसके बाद अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर दिया गया है और मिक्स करने के बाद ये raita आपका रेडी हो चुका है। अगर आप इसमें दस गुना टेस्ट बढ़ाना चाहते हैं, थोड़ा सा सौंधापन लाना चाहते हैं, तो हम लोग इसमें हार्ट से यानी दिल से तड़का लगाएंगे। हम लोग दिल से तड़का लगाएंगे। तो ये देखिए एक दियाली ली गई है, मिट्टी वाली दियाली, और इसमें डाल दिया गया घी और धीरे धीरे इसमें देखिए बन गया है दिल यानी हार्ट। ये देखिए <laughs> इसके बाद इसमें हम लोग डालेंगे गर्म होने के बाद जीरा, और जीरा डालने के बाद डालेंगे एक छोटा चुटकी हींग। इसमें रायते में अच्छी महक आएगी और इसका जो है टेस्ट बढ़ जाएगा, पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होती है हींग। अब इसमें जो है हम लोग डाल देंगे दो तोड़कर लाल मिर्च। इसे हम लोग भूनेंगे और भूनने के बाद अब हम लोग का तड़का रेडी है लगाने के लिए। अब इसे हम लोग रायते के ऊपर घी का तड़का डाल देंगे। ये देखिए रायते के ऊपर तड़का को आपको डाल देना है और दियाली है हमारी गर्म, बहुत हार्ड गर्म है, इसे भी हम लोग दही में डाल देंगे। इससे जो है इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, सौंधापन आएगा। तुरंत ही आपको ढक देना है लगभग दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद ये raita आपका खाने के लिए रेडी हो चुका है। खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार। खाने के साथ इसे ज़रूर खाएं, खाना आपका तुरंत ही पच जाएगा और इतना टेस्टी और मज़ेदार लगता है कि इसे आप रोटी, पूरी, पराठे, चावल के साथ खाएं। और ये देखिए raita बनकर रेडी हो चुका है। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर भुना हुआ जीरा डाल दिया गया है, कुटी लाल मिर्च डाल दिया गया है और इसे आप हफ्तों स्टोर कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगेगा। घर पर एक बार इसे ज़रूर बनाएं। मैं इसी तरीके से आपके लिए ढेर सारी वीडियो लाने वाला हूं। तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें।